हेलो एवरिवन आज हम जा रहे हैं चूरधार और अभी हम है सोलन में और हमने सोलन से बस लिया राजगड के लिए और राजगड है आपका यहां से 40 किलो मेटर्स तो अभी हम है सोलन के गिरिपुल में और यहां पर शनी मंदिर भी है इसके बाद हम पहुंच जाएंगे डिस्टिक सिर मौर और राजगड से हम बस चेंज करेंगे नौराधार के लिए जहां से हमारा ट्रैक स्टार्ट होगा तो यह हम पहुंच गे है राजगड मार्किट और यह है हमारी बस जो हमार को नौराधार ले जाएगी और नौराधार है यहां से 27 किलो मेटर्स और यहां पर थोड़ी देर की ब्रेक लेती है बस उसके बाद हम सिधा पहुंच जाएंगे नौराधार तो अभी हम आगे है राजगड से आगे और यहां से नौराधार है 17-18 किलो मेटर और बाकी आपको दिखाते हैं नौराधार पहुंच के तो फाइनली हम पहुंच गए नौराधार और यह है वो गेट जहां से हम अपना ट्रैक शुरू करेंगे तो फाइनली हमने अपना ट्रैक शुरू कर दिया है नौराधार से तो एटीन किलो मेटर का यह ट्रैक है पांच से छे घंटे लग जाते से कंप्लीट करने में और हमारे पास काफी समान था टैंट्स थे खाना बनाने का समान था तो हमें ज्यादा टाइम लग गया और बाक कि डिपैंड करता है आप कि स्पीड से चल रहे हो और कितना रास ले रहे हो तो काफी देर चलने के बाद यहां थोड़ थोड़ी शाम भी होने लग गए थी और हम सब भी काफी ठक गे थे क्योंकि हमारे पास सब के बास काफी समान था और हमें याँ पर पानी मिला तो हमने थोड़ा पानी पिया रेस्ट किया तो यह सब करते करते हमें काफी रात हो गई थी तो हमने फिर वहीं अपना टेंट लगाया आग वगेरा चलाई मैगी बनाई प्रूलन रिखान किया यह से जड़े रेसोंका किया कपरो किया है कभरों ट क्या है दो थे कही रेस्ट विरश process यह स्दो कि यहां पहुंचने के बाद आपका ट्रैक सिरफ चार किलो मेटर का रह जाता है और आपको सामने मुर्ती दिखने लग जाती है वो टॉप पर और जो यहां का व्यू है बहुत ही सुन्दर है तो फाइनली हम मुर्ती के पास पहुचने वाले हैं हम थोड़ा रास्ता भटक गे थे तो हम इन पत्थरों के बीच से आगे और यहां से जो व्यू है बहुत ही सुन्दर व्यू है बहुत ही अच्छा दिखता है तो आखिर हम पहुची गए यह है शिर्गुल महराजी तो आखिर हम पहुची गच्छा दिखता है